आपके अपने चैनल पीगेल टेगरी में आप सभी का स्वागत हैं तो दोस्तो आज आप सभी के लिए एक बहुती बड़ी गुड़ी नीज है तो दोस्तो क्या है वो गुड़ी नीज जानने से पहले अब अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन के दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि 2009 में RRB railway के द्वारा NTPC के online form निकाले गए थे जिसमें बहुत से कंडिडेटों ने NTPC का जो form है वो apply किया था लेकिन कंडिडेटों का इंदजार ये था कि इसका जो exam है वो कब होगा लेकिन इसका जो exam है वो 2019 में बता गया था लेकिन जो किसी कानगरस नहीं हो पाया और दोस्तों exam होने से पहले सबसे पहले जो railway है वो application status जारी करता है कि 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 कंडिडेट का form reject हुआ है और किसका accept हुआ है और किस कारण reject है यदि reject हुआ है तो वो किस कारण reject हुआ है तो दोस्तों आज आप सभी के लिए एक बहुती बड़ी good news है वो good news यह है कि RRB के दुवारा NTPC का जो application status अभुजारी कर दिया गया है और दोस्तों कैसे करना है आपको अपना application status चेक तो आए जानते हैं पूरी detail हो तो सबसे पहले आपको Google में आना होगा और Google में आने के बाद आप क्या type करेंगे RRB CDG तो दोस्तों यह 2020 को यह आप देख सकते हैं click to view application status तो दोस्तों आपको यहाँ click करना है जैसे आप यहाँ click करेंगे तो आपके सामने के नहीं window open होगी जैसा कि आप देख सकते हैं और यह आप स्क्रीन पर देख भी सकते है application status और यदि हाँ किसी candidate को अपना registration number नहीं पता है या फिर गुम हो ग आपको application status चेक करने के लिए यहाँ click करना होगा जैसे आप यहाँ click करेंगे तो आप देख सकते हैं select viewer rrb to check application status तो दोस्तों आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं screen पर यदि आपने अपना जो form है वह एमदाबाद जोन से लगा था तो आप एमदाबाद में जाके application status और चेक कर सकते हैं तो सुपोज मैंने यहाँ चंडीगड लगाया है तो यदि आपने चंडीगड फॉर्म अपलाई किया है तो आप देख सकते हैं आप जैसे चंडीगड पर click करेंगे यादे या फिर किसी भी जोन में click करेंगे तो दोस्तों आपके सामने ऐसी window open होगी तो आपको सबसे पहले क्या करना है यहाँ पर आ आपके सामने आपका जो application status है वो जारी हो जाएगा उसमें यदि आपका फॉर्म इजेक्ट है तो reject दिखाया जाएगा और कार्ण भी दिखाया जाएगा और यदि accept है तो accept दिखाया जाएगा तो दोस्तों इस परकार आपको अपना जो registration number है वो एंटर करना होगा जैसा कि हमने किया है और फिर date of birth और फिर capture और यह एंटर करने के बाद आपको क्या करना है लोगिन करना है और लोगिन करने के बाद आपकी जो detail है यानि फोर्म इसेप्ट हुआ है या रिजेक्ट क्योंकि अभी अभी जो यह लिंक है एक्टिवेट हुआ है तो दोस्तों इस परकार अपना आप जो अप्ली के सटेट्स है वो चेक कर सकते हैं तो दोस्तों इसी तरह की न्यू अपडेट जाने के लिए आप अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन की बटन को प्रेस कर लें जिसे आने वाली कोई भी न्यू अपटेट कोई भी न्यू विडियो आप से मिसना और आप तक सबसे बहले पहुंच सके तो धन्यवाद दोस्तों जैंद जै भारत